Asia Cup 2023 के चौथे मुकाबले में भारत के विकेटकीपर बल्लेबाज Ishan Kishan ने पाकिस्तान के खिलाफ शानदार पारी खेली। एक करियर डिफाइनिंग नॉक था, इक्यासी गेंदों पर बयासी रन बनाए। ये उनकी लगातार चौथी फिफ्टी थी। हालांकि मुकाबला बेनतीजा रहा क्योंकि बारिश आ गई थी। ईशान की इस पारी ने उनके पिता को बेहद खुश कर दिया है। जी हां, उन्होंने एक बात कही है। उन्होंने बताया है कि ईशान में ये मैच्योरिटी कैसे आई। नाम है Pranav Pandey. पांडे जी Ishan Kishan के Father हैं, तो उनसे बेहतर उनको कौन जान सकता था, इसलिए उनसे ही बातचीत की गई और कई सारे सवाल किए गए। उससे पहले Ishan Kishan के बारे में बता देता हूं कि 18 वनडे मैच खेले हैं, सात सौ छिहत्तर रन बनाए हैं, अड़तालीस दशमलव पांच का औसत है, सात फिफ्टी है और एक दोहरा शतक उनके रिकॉर्ड में शामिल है। वो दोहरा शतक जो किसी भी खिलाड़ी का लगाया गया मेडन जो हंड्रेड होता है, यानी पहले जब सेंचुरी आती है तो सबसे बड़ी पारी है उनकी दो सौ दस की। सवाल किया गया उनके पिताजी से, पांडे जी से सवाल पूछा गया कि आप ईशान के प्रदर्शन को कैसे देखते हैं। उन्होंने कहा कि टीम के टॉप ऑर्डर के बल्लेबाज पवेलियन जा चुके थे, टॉप ऑर्डर फेल हो चुका था, ऐसे में ईशान की ये पारी काफी जरूरी थी। टीम इंडिया को उस वक्त ऐसी पारी की जरूरत थी कि कोई बल्लेबाज क्रीज पर खड़ा रहकर रन बनाने के साथ-साथ साझेदारी करे। ईशान ने hardik pandya के साथ मिलकर वो साझेदारी की और टीम को एक सम्मानजनक स्कोर तक पहुंचाया। जी हां, देखा था ना कल जब Ishan Kishan और hardik pandya खेल रहे थे तो किस तरह से कहां पे पहुंच गए थे, छियासठ पे चार, और फिर एक अच्छे इनिंग बिल्ड की गई और वो पारी काफी जरूरी थी, ऐसा पांडे जी को लगता है। सवाल अगला किया गया, सवाल क्या था? सवाल ये था कि ईशान ने लगातार चौथा अर्धशतक जमाया। अगर देखा जाए तो ईशान के पिछले कुछ वक्त में अब उनमें काफी ज्यादा मैच्योरिटी दिख रही है, तो कैसे? सवाल उस शख्स से पूछा गया था जिससे अच्छा जवाब शायद कोई दे ही नहीं सकता था। उनके पिताजी ने कहा कि पिछले कुछ वक्त से वो टेस्ट, वनडे और टी ट्वेंटी टीम इंडिया के साथ लगातार खेल रहे हैं, उनके साथ मौजूद हैं। ऐसे में इंटरनेशनल मैचों में टीम इंडिया के खिलाड़ियों के साथ बने रहने और उनसे बातचीत करने का फायदा Ishan Kishan को मिला है। वहीं आईपीएल के दौरान भी मुंबई इंडियंस की टीमों में शामिल इंटरनेशनल क्रिकेटर्स से, उनके एक्सपीरियंस से Ishan Kishan को लाभ मिला है, जिसकी वजह से उनके खेल में मैच्योरिटी दिख रही है। कुल मिला के पांडे जी कह रहे हैं कि न सिर्फ टीम इंडिया बल्कि जो आईपीएल की फ्रेंचाइजी होती है उसमें जो खिलाड़ी मौजूद रहते हैं उनके एक्सपीरियंस से Ishan Kishan काफी कुछ सीख रहे हैं और वहीं से मैच्योरिटी आ रही है। एक सवाल किया गया भारत पाकिस्तान के मैच को लेकर। सवाल था कि इस हाई वोल्टेज मैच होता है, ऐसे में खिलाड़ियों पर दबाव होता है, इसको लेकर मैच से पहले क्या कुछ बातचीत हुई थी? अगर हुई थी तो आपने क्या कहा? ईशान के पिता ने इस पर कहा कि हम लोग मैच के दिनों में बात करते ही नहीं हैं, हमारे उनसे बात दो दिन पहले हुई थी। मैंने उनसे कहा था कि Pak के साथ मैच को बाकी मैचों की तरह लेना, जैसे ऑस्ट्रेलिया हो या इंग्लैंड हो, उनके साथ जैसे मैच होता है वैसे ही इस मैच को भी लेना।
मौका मिलने पर रन बनाना और अपना बेस्ट देना, एक यही चाहते हैं ना। अब अगर अपना खिलाड़ी बेस्ट देगा और पिता की उम्मीद पे Ishan Kishan बिल्कुल खरे उतरे और ऐसी जगह से टीम को निकाला जब शायद सबसे ज्यादा फंसे हुए थे। एक सवाल और किया गया, सवाल कि जब इंडिया के टॉप तीन बल्लेबाज रोहित शर्मा, विराट कोहली और श्रेयस अय्यर आउट हो गए थे तो आपके मन में क्या चल रहा था? भाई सबका दिमाग घूम गया था, अब क्या होगा? ईशान के पिता ने कहा कि बाकी के भारतीय क्रिकेट फैंस की तरह मेरे मन भी बस दुआ ही कर रहा था कि कोई बल्लेबाज आए और टिक कर भारतीय पारी को संभाले। संभाला किसने? एक पार्टनरशिप की जरूरत थी, किसने दी? Ishan Kishan ने दी। पांडे जी कह रहे थे कि एक बेहतर पार्टनरशिप टीम को सम्मानजनक स्कोर तक ले जाए, बस यही दुआ कर रहे थे। उनका बेटा ले भी गया। एक और सवाल किया गया, सवाल किया गया केएल राहुल को लेकर, क्योंकि दोनों एक जैसे बल्लेबाज हैं, दोनों विकेट कीपर बैट्समैन हैं। सवाल था कि केएल राहुल के ना होने पर ईशान के मिडिल ऑर्डर में बल्लेबाजी करने की चर्चा चल रही थी, जब आपकी बात हुई थी तो क्या इस पर कोई बातचीत हुई थी? दरअसल एक बात चल रही थी, अगर केएल राहुल आएंगे तो Ishan Kishan कहां जाएंगे? तो ईशान के पिता ने कहा कि मेरी हमेशा से यह चाहत रही है कि Ishan Kishan पांचवें नंबर पर आकर बल्लेबाजी करे, क्योंकि उन्हें ओपनिंग की जिम्मेदारी मिलती थी तो वो ओपनर की भूमिका निभाते थे। उस पोजीशन पर भी उन्होंने अच्छा किया है। मेरी जब भी बातचीत होती थी मैं कहता था कि अगर मिडल ऑर्डर में बल्लेबाजी करने का मौका मिले तो जरूर करना, अपनी जिम्मेदारी को निभाना, और उन्होंने बखूबी निभाई भी। पांडे जी कहते हैं कि मुझे लगता है कि ईशान ने आज ये जिम्मेदारी बखूबी निभाई है, बिल्कुल निभाई है। और क्या खूब निभाई थी कि जब सबसे ज्यादा जरूरत थी, जब हमारे बड़े-बड़े बल्लेबाज, बड़े-बड़े नाम फेल हो गए थे, उस बॉलिंग लाइनअप के खिलाफ आके ईशान ने पारी को संभाला। अगला सवाल सबसे जरूरी किया गया, सवाल यह था कि Asia Cup के इस मैच में उन्होंने जिस तरह की पारी खेली, आपको क्या लगता है कि क्या वर्ल्ड कप की टीम में उन्होंने जगह पक्की कर ली है? इसका जवाब जो ईशान के पिता ने दिया वो मैं आपको बताऊंगा, लेकिन उसके बाद एक गुड न्यूज में मैं आपको दूंगा। ईशान के पिता ने कहा कि ये टीम मैनेजमेंट पर डिपेंड करता है, ना ही मैं और ना ही ईशान इसके बारे में सोचते हैं। मैं हमेशा से उसे यही कहता हूं कि आप बेहतर करें, सिलेक्टर्स मौका देंगे। जब सिलेक्शन लिस्ट आती है तो हम सोशल मीडिया पर देख लेते हैं, बेटे का नाम रहता है तो खुशी मिलती है, किस माँ बाप को नहीं मिलती। जब भी उनका बेटा कुछ कामयाबी हासिल करता है तो हर एक माँ बाप खुश होता है। अब बताता हूं खबर पर। खबर यह है कि वर्ल्ड कप का स्क्वाड लगभग फाइनल हो चुका है। ऑफिशियल अनाउंसमेंट भले ही नहीं हुई है, लेकिन हमारे सूत्र बता रहे हैं कि वर्ल्ड कप के इस स्क्वाड में Ishan Kishan ने अपनी जगह पक्की कर ली है। दरअसल इसका सिलेक्शन भी इंडिया पाकिस्तान के मैच के बाद ही हुआ था। पांच तारीख सितंबर तक की डेडलाइन थी, एक अपडेट बीसीसीआई को मिलनी बाकी थी। जैसे ही एनसीए से वो अपडेट आई, अजीत अगरकर जो कि चीफ सिलेक्टर हैं वो उड़कर श्रीलंका पहुंचे। कोच राहुल द्रविड़ और रोहित शर्मा कप्तान मौजूद थे, दोनों ने चर्चा की और अब यही खबर आ रही है कि Ishan Kishan ने अपनी जगह पक्की कर दी है। लेकिन सवाल आ गया है कि बाहर कौन जाएगा। आपको क्या लगता है कि Ishan Kishan के आने से किसका नंबर कटेगा, मुझे कमेंट में जरूर बताइएगा। वीडियो अगर आपको पसंद आई हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें और जाते जाते चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।